कि अंटी सोशल पर्सनेलिटी डिसॉर्डर के बारे में मैं आप से आज बात करने वाला हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक करे करे में मनोविकार सेख्ष्रोग संमोहन तथा विस्नमगी तग्यों महाराष्ट में अकुला में प्रैट्टिस करता हूं यह एंटी सोशल पर्सनेलिटी डिसॉर्डर यह एक बीमारी है उसको पागलपन नहीं कहते हैं मगर एक तरह की बीमारी है और यह 15 साल के बच्चों बच्चे जो है मतलब वहां से कुछ ना कुछ कुछ सुरुवात दिखाए जैती बरताव में कुछ तभी फरक है एंटी सोश पर्सनेलिटी डिसॉर्डर इसका डाइगनोसिस निदान जए वह 18 साल के बात में होता है मगर 15 साल से कुछ ना कुछ उसमें दिखाए जाता है कि कुछ ना कुछ गड़बढ है यह बच्चे को लोगों के बारे में कुछ आधर नहीं होता लोगों को टालते रहता है लोगो बतला हो जो है वो ठीक नहीं रहता 15 साल से और 18 साल से तो उसको डाइगनोसिस दिया जाता है कि यह एंटी सोशल पर्सनेलिटी डिसॉर्डर है तो इसमें यह कौन से मतलब इसके क्या-क्या गुण है या क्या-क्या वह गुण है या केरेक्टरिस्टिक से वह देखेंगे मै मैं भी आपको साथ पॉइंट्स बता रहा हूं उसमें से कम से कम तीन होना जरूरी है तो मुसको कहलाते कि एंटी सोशल पर्सनेलिटी डिसॉर्डर नंबर एक कि वह व्यक्ति ऐसा काम करता है कि जिसमें उसको पुलिस पकड़ सकती है और जेल भेज सकती है ऐसे कामों में इनमाल होना नंबर एक नंबर दो बार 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 जूट बोलना नंबर तीन भविश्य के लिए कोई प्लैनिंग ने होना या सडनली कुछ त भी एकदम क्रिया अचानक कुछ त भी कर लेना मालूम ही नहीं होता कि ऐसा उसने क्योंकि आचानक इंपल्सिली हो कुछ ना लोगों के ओपर आकरमण करेगा जगडा कर लेगा कुछ ते बातों में तो ऐसा यह चौथा दुर्गुण है उसमें की यह पाइंट है कि आकरमण करना एकदम अचानक आकरमख होना यह चिरचिरापन करना नंबर पांच लोगों के या खुद के सुरक्षा के लिए लापर है कि उसके बारे में उसका शब्द देना पड़ता है किसको तो पैसे के बारे में कोई वहवार के बारे में वह शब्द का कभी पालन करेगा ने बार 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 अपना शब्द बदलते जाएंगा और नंबर साथ उसको पश्चाताफ नहीं होगा कोई घरत वहवार करता है चोरी करता है किसी को दुखी करता है वो तो उसको कभी पश्चाता भूंगा नहीं वह सेगा उसको तो यह 18 साल के ऊपर होना जरूरी है शुरुआ जिसकी 15 साल से होती है कुछ ना कुछ बरताओ के मतलब बदलाओ में दिखाए देता है कि उसके बरताओ में बदलाओ है और इ ऐसे कभी सारी बच्चे रहते हैं कि जो ऑडि इंद शोशल मतलब समाज के विरोध में काम करें किमाम आपको फूलों की हंडरी होती है एसे पैसे वज्चोंनों को पालना मांपकी रहते नहीं है फ्ली लोगों के कोई गंडर में रहते नहीं है, माबाप कोछ धौस मारते रहते हैं कि मैं निकल जाओंगा, मैं छोड़के चले जाओंगा, या फिर मैं खुद खुशी कर लूगा, तो माबाप भी डरते हैं उनको कुछ बोलने के लिए, कि ने भी मर गया तो क्या करना, तो करो, इसको बांदो, इसको भरती करो, जो करना करो हमारे हाथ के बाहर निकल गया, ऐसा लोग बोलते हैं, तो इसका इलाज, यदि शांती से, पहले काउंसिलिंग, पेरेंट्स को करके, पेरेंट्स की काउंसिलिंग करना जूरूरी है, माबाप की काउंसिलिंग करना झाल झाल